Good morning students. Hindi की क्लास में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। प्रीवियस क्लास में हमने हमारी बुक का पार्ट छः स्वामी विवेकानंद को स्टार्ट किया था और हमने इसका जो फ़र्स्ट पेज है उसकी रीडिंग की और साथ ही उसका मीनिंग क्या है उसको भी समझा था। आज हम क्लास नंबर टू में चैप्टर को आगे कंटिन्यू करेंगे। स्टार्ट करते हैं। बड़ी देर बाद समाधि टूटती है। एक बार छोटा सा रिव्यू हम प्रीवियस क्लास का लेते हैं कि हमने प्रीवियस क्लास में क्या पढ़ा था। लास्ट क्लास में हमने पढ़ा था कि एक लड़का है जो भारत के दक्षिणी छोर यानी कि कन्याकुमारी पर खड़ा हुआ है। कन्याकुमारी एक ऐसी जगह है जहाँ पर तीनों समुद्र, Bay of Bengal, Indian Ocean और अरेबियन सी, तीनों ही एक पॉइंट पर मिलते हैं। वो जगह कौन सी है? कन्याकुमारी। तो उस जगह पर वो लड़का खड़ा हुआ है और उस लड़के ने पूरे भारत का भ्रमण किया है और जो हमारे देश में इतनी लोग इतनी कठिनाइयों से अपना जीवन जी रहे हैं, गरीबी से, भुखमरी से, तो उस उस प्रॉब्लम्स को देखकर उस लड़के का जो मन है वो बहुत ज़्यादा व्याकुल हो गया है और वो चाहता है कि वो किसी एक शांत ऐसी जगह पर जाए जहाँ पर वो ध्यान लगा सके। तो वो एक जगह पर पहुँचता है जिसका नाम है श्रीपाद पारे शिला है, जो वहाँ पर वो जाता है और ध्यान में बैठ जाता है। अब हम आगे कंटिन्यू करते हैं। बड़ी देर बाद समाधि टूटती है, चेतना लौटती है और वह अपने आप को असीम आत्मविश्वास से भरा हुआ पाता है। एक बार फिर मातृभूमि को प्रणाम कर वह लौट पड़ता है अपने कर्तव्यों की ओर। तो जो व्यक्ति है जो वो समाधि में बैठा था, यानी वो ध्यान लगा रहा था, तो उसके काफ़ी टाइम के बाद उसकी, उसका जो ध्यान है वो टूटता है, यानी कि अचानक से वो उठ जाता है, उसकी आंखें खुलती है, चेतना, जब वो शांत था, ध्यानमग्न था, उसको कोई पता नहीं होता कि आसपास क्या हो रहा है। सडनली जब उसका ध्यान टूटता है तो उसकी चेतना भी लौट आती है और अपने आप को असीम आत्मविश्वास, असीम मीन्स बहुत ज़्यादा आत्मविश्वास से भरा हुआ पाता है और फिर वो खड़ा होके अपनी उस मातृभूमि को फिर से प्रणाम करता है और वापस आ जाता है अपने कर्तव्यों की ओर, यानी कि उसे कोई ना कोई एक सॉल्यूशन मिल गया है।
जानते हैं भारतीयों के कष्टों से छटपटा, छटपटाता हुआ वह मानव, महामानव कौन था? जो व्यक्ति है जो भारतीयों के कष्टों से उनकी प्रॉब्लम्स को देखकर वो व्याकुल हो गया, वो महामानव, वो व्यक्ति कौन है? दृढ़ संकल्पों वाला वह कर्मठ नवयुवक कौन था? दृढ़ मीन्स निश्चय, यानी कि मजबूत संकल्प वाला वो जो नवयुवक है वो व्यक्ति कौन था? उस व्यक्ति, उस युवक को तब स्वामी विवेकानंद के नाम से जाना जाने लगा था। तो उसको किस नाम से जाना जाने लगा? स्वामी विवेकानंद। ऊंचा कद, चौड़े कंधे, पुष्ट और भरा हुआ वक्षस्थल, सुडौल और शक्तिशाली भुजाएं, यह सुंदर रूप बचपन से व्यायाम के निरंतर अभ्यास का परिणाम था। तो ये जो है उनकी बॉडी का डिस्क्रिप्शन है कि उनकी हाइट जो है वो कद यानी कि जो हाइट है वो लंबी थी, कंधे चौड़े थे और जो भी उनका शरीर था कैसे वो दिखते थे उसको एक्सप्लेन किया है। और ऐसा क्यों था? क्योंकि वो बचपन से ही निरंतर व्यायाम करते थे और उसके परिणाम, परिणाम मीन्स उसके फलस्वरूप उनकी जो बॉडी थी वो इतनी हष्ट-पुष्ट थी। गेहुआ रंग, भरा हुआ दमकता चेहरा, चौड़ा माथा, भारी पलकों के बीच बड़ी उभरी हुई आंखें, पंखुड़ियों के बीच कमल के खिले फूल सी लगती थी। एक बार जो इस मोहक आकृति को देख लेता वह उसके जादू से बच नहीं पाता था। तो जो उनका चेहरा था, जो उनके चेहरे पर तेज था, रंग उनका कैसा था? गेहुआ रंग था और चेहरा भी पूरा हरा भरा था, मतलब भरा भरा सा चेहरा था, माथा चौड़ा था और उनकी पलकों के बीच में जब उनकी आंखें दिखती थी तो ऐसा लगता था कि मानो पंखुड़ी के बीच में कमल का फूल खिला हो। तो जब कोई उनको देखता था तो उन पर वो मोहित हो जाता था। पर केवल रूप का ही आकर्षण नहीं था विवेकानंद में। जो विवेकानंद जी है उनमें केवल जो रूप है उनका, जो उनकी बॉडी है, सिर्फ उसी का आकर्षण नहीं था। ऐसा नहीं था कि लोग सिर्फ उसी को देखकर उनकी ओर खींचे जाते थे। सोमवार 11 सितंबर सन 1883 को अमेरिका के शिकागो नगर के एक सभा भवन में विवेकानंद सारे संसार की दृष्टि के केंद्र बन गए थे।
एक डेट दी है उसने, सोमवार का दिन है और डेट है 11 सितंबर 1883। उस दिन जो है वो स्वामी विवेकानंद जी अमेरिका के शिकागो नगर, एक सिटी है शिकागो, वहाँ के सभा भवन में वो खड़े थे और सभी लोगों की दृष्टि, बल्कि पूरे संसार की दृष्टि जो है वो उन पर टिकी हुई थी। यह चमत्कार उनके भव्य और मोहक रूप के कारण नहीं, विलक्षण ज्ञान और ओजस्वी वाणी के कारण हुआ था। पूरे संसार की दृष्टि उन पर टिकी हुई है। ऐसा इसलिए नहीं था कि उनका जो रूप है वो मोहक है, बल्कि इसलिए था क्यों जो उनका ज्ञान है, जो उनकी वाणी है, वाणी मीन्स जो वो बोलते हैं, उनकी लैंग्वेज, उनके बोलने का तरीका जो कैसा था, विलक्षण यानी कि अद्भुत और ओजस्वी, ओजस्वी मीन्स तेजपूर्ण। जब वो बातें करते थे तो सुनने वाला उनकी बातों को सुनता ही रह जाता था। ऐसी उनकी बात करने का तरीका था या उनकी जो लैंग्वेज थी वो इस तरह की थी कि कोई भी उनको अनसुना नहीं कर सकता था। तो यही एक कारण था कि सभी लोगों की दृष्टि उन पर टिकी हुई थी। नेक्स्ट पेज, शिकागो में विश्व धर्म सम्मेलन था। जो सभा चल रही थी वो विश्व धर्म सम्मेलन की सभा थी। दुनिया भर के अनेक धर्मों, मतों, संप्रदायों के जाने माने विशेषज्ञ वहाँ आए थे। विवेकानंद भी कन्याकुमारी घटना के बाद न जाने कितने घंटों से जूझते हुए वहाँ पहुँचे, केवल अपने दृढ़ निश्चय के सहारे। बहुत सारे धर्मों के लोग जिनके अलग-अलग मत यानी कि अलग-अलग विचार है, अलग-अलग संप्रदाय से सभी जो भी जाने माने विशेषज्ञ हैं, एक्सपर्ट्स हैं, वो सब वहाँ पर आए हुए थे। और स्वामी विवेकानंद जी भी, जो उनकी कन्याकुमारी वाली घटना थी जो हमने फर्स्ट क्लास में डिस्कस की थी, उसके बाद काफ़ी सारे संकटों और परेशानियों से जूझते हुए यानी कि उनको फेस करते हुए कई घंटों का सफ़र तय करके विवेकानंद जी भी शिकागो की सभा में पहुँचे। विद्वानों से भरे खचाखच हॉल में वक्ताओं ने अपने ईश्वर, अपने धर्म, अपने संप्रदाय को श्रेष्ठ सिद्ध करना चाहा। जो वो हॉल था जहाँ पर वो सभा चल रही थी, तो वहाँ पर जो भी विद्वान थे, विद्वान मीन्स जो ज्ञानी व्यक्ति थे, उन सबने अपने अपने धर्मों को जो है सर्व श्रेष्ठ सिद्ध करना चाहा, यानी कि उन्होंने ऐसा सिद्ध करने की कोशिश की कि उनका जो धर्म है वही जो है श्रेष्ठ है, यानी कि सबसे अच्छा है।
अंत में जब विवेकानंद की बारी आई तो सभा उखड़ रही थी। लास्ट में जब स्वामी विवेकानंद जी की बारी आई तो सभा उखड़ रही थी, मतलब सभी लोग जो है वहाँ से जाना चाहते थे, सभा से वो ऊब गए थे थोड़ा। इस विचित्र वेशभूषा वाले अनजान भारतीय से उन्हें विशेष आशा नहीं थी। स्वामी विवेकानंद जी की जो वेशभूषा, यानी कि जो उन्होंने पहने हुए थे, जो कपड़ा था उनका, या जैसी उनकी जो उन्होंने पहने थे, जो कपड़े थे उनके, वो जो है कुछ उनको विचित्र लगे, यानी कि कुछ अजीब से उनके कपड़े उनको लगे और कोई उनको कुछ ज़्यादा जानता भी नहीं था, तो लोगों को उनसे कोई खास आशा नहीं थी कि वो क्या कहेंगे या क्या बोलेंगे। वे सोच रहे थे, गुलाम भारत के पास भला क्या विशेष बात हो सकती है। उस सभा के जो विद्वान थे वो लोग सोच रहे थे कि जो भारत है वो गुलाम था उस वक्त, अंग्रेजों का गुलाम था भारत, तो जो गुलाम भारत है वहाँ के किसी व्यक्ति के पास क्या कोई विशेष बात हो सकती है। तो ऐसा वो सोच रहे थे, सभा उखड़ रही थी। आगे की कहानी में क्या हुआ आगे जब सभा में वो गए तो उसके बाद उसको हम नेक्स्ट क्लास में, क्लास नंबर थ्री में डिस्कस करेंगे। आज की क्लास में इतना ही। आप चैप्टर को पूरा रीड कीजिए। Thank you and have a nice day.